क्या कहें, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या कहें। दोस्तों कल एक वीडियो बनाई थी मैं हेल्प के लिए, अपना मेरा घर बन रहा है जो कि आप लोग जान रहे हैं। पीछे मेरा बैकग्राउंड देख सकते हैं, दीवार जो है पूरा कंप्लीट हो चुका है, ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। ये वाला प्रोसेस जो आगे का है थोड़ा सा बाकी है, ये वाला प्रोसेस बाकी है। अगर पैसे हो जाते हैं तो कल से सेटरिंग का जो काम है स्टार्ट हो जाएगा, नहीं तो इसी पर रोक देंगे क्योंकि दोस्तों कर नहीं पाएंगे, हमसे नहीं हो पा रहा है, परेशान है। कम से कम अगला पेमेंट आने तक वेट तो करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों मैं वीडियो बनाई थी हेल्प के लिए कि जितने भी लोग हैं मुझसे प्यार करते हैं, ना कि फालतूगिरी करने के लिए या फिर मज़ा लेने के लिए या फिर वीडियो बनाने के लिए। हमने किसी से नहीं बोला था, बस मैं बोली थी कि अगर मेरे सब्सक्राइबर कोई भाई है चाहे कोई बहन है, मुझ मेरा हेल्प करना चाहते हैं तो मेरे लिए पैसे का अरेंजमेंट कर करके मुझे भेज दीजिए। मैंने उस समय मैंने किसी स्कैनर, किसी फ़ोन नंबर, किसी अकाउंट के नंबर में नहीं बताया था। हाँ, मैं आपका राय जानना चाहती कि कौन मेरे से मतलब प्यार करता है, मेरे लिए कौन कमेंट किया। मुझे लगा कि मुझे कमेंट में कमेंट से ही पता चल जाता है दोस्तों कि कौन आपका हेल्प करना चाहता है, कौन नहीं करना चाहता है। सबसे मेन चीज़ कमेंट होता है। उसमें बहुत से ऐसे भाई बहन हैं जो कि कमेंट किए हैं कि भाभी हम आपका मदद करना चाहते हैं, बट मुझे फ़ोन नंबर चाहिए, मुझे आ, स्कैनर दीजिए या फिर फ़ोन नंबर दीजिए। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, एक बाबू हैं, कमेंट किए थे, मैंने कमेंट का रिप्लाई दिया, कमेंट का रिप्लाई दिया, उन्होंने मेरे नंबर पे फ़ोन किया, नंबर भी मैंने दिया, फ़ोन किया उन्होंने और मुझे भेजा है पाँच हज़ार रुपये, जिनके चैनल है जिनका विजय यादव ऑफिशियल। क्या कहूँ बाबू आपके लिए, मेरा जो आपने परेशानी दूर किया है ना, आपके पाँच हज़ार से आपको नहीं पता कि मेरा आज आधा लोग का दिहाड़ी दिया गया है, मतलब मान के चलिए मजदूरी दिया गया है, सात हज़ार आठ हज़ार मजदूरी होता है। आज आपका आपके पैसे से आज मैं मजदूरी दी हूँ क्योंकि लेबर कम थे, मिस्त्री कम थे, पाँच हज़ार में अरेंजमेंट हो गया है। यानी कि मैंने आज का जो लेबर खर्चा, मिस्त्री चार्ज का जो खर्चा था आपके पैसे से हो गया है। तो दोस्तों विजय यादव ऑफिशियल के नाम से इनका आईडी है, ये देख सकते हैं आप लोग, यहाँ देख लीजिए। इनके चैनल को आप लोग ढेर सारा प्यार दुलार दीजिए। ये तो रही इनकी बात, ये इन्होंने ये वीडियो बनाते हैं। अब मैं बात करती हूँ, एक बिहार पुलिस में है, बिहार पुलिस में नौकरी करते हैं और उन्होंने मेरे लिए भेजा है दो हज़ार रुपये। और उनका नाम क्या था, मंटू राय, दो हज़ार रुपये भेजे। और फिर अजीत करके कोई हैं, वो वीडियो नहीं बनाते हैं, और बिहार पुलिस में जो है वो भी वीडियो नहीं बनाते हैं। अमरजीत करके हैं, वो भी वीडियो नहीं बनाते हैं। दो तीन लोगों ने मेरे लिए पैसे भेजे। आप लोग को दिल से धन्यवाद। और जितने लोग हेल्प करना चाहते हैं मेरे से, मेरा हेल्प करना चाहते हैं, मेरे मतलब मेरे से क्या बताएं दोस्तों, कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
आप लोग मानेंगे नहीं दोस्तों ना, कल वीडियो बनाई थी ना मैं, कल रात को, आज सुबह से आज शाम हो गया, मान के चलिए काम बंद हो गया। देखिए काम बंद हो गया, पाँच से ऊपर हो, हो गया, पाँच बजे काम बंद हो जाता है, आठ बजे स्टार्ट हो जाता है और पाँच बजे काम बंद हो जाता है। मैं दोस्तों आप लोगों को क्या बताऊँ, चौबीस घंटे से ऊपर हो गया, मैं टेंशन के मारे एक भी निवाला मैं अपने मुंह में नहीं खाई हूँ। पता नहीं कि भूख और प्यास सब मर चुका है, मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा करूँ तो क्या करूँ। एकदम दिमाग की नसें फटी जा रही हैं सोच समझ के। देखिए बादल इतना घेरा हुआ है, मौसम एकदम देख सकते हैं आप लोग, एकदम अंधेरा हो चुका है, एकदम बादल घेरा हुआ है, आंधी का मौसम जैसे लग रहा है कि आंधी पानी आएगा या फिर बारिश आएगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या होगा। और जैसे जैसे मौसम बिगड़ रहा है दोस्तों, आप लोग मानेंगे नहीं, एक समय था जब आंधी चल रहा था, तूफान चल रहा था, उस समय खूब जोर से धूप हो रहा था, भला ही मैं वीडियो नहीं बना पा रही थी, लेकिन दोस्तों उस समय क्या था, लेबर नहीं मिल रहे थे, मिस्त्री नहीं मिल रहे थे, और जब लेबर मिस्त्री मिले दोस्तों तो पैसा नहीं है। इसी को कहते हैं दोस्तों, समय बहुत बलवान होता है, समय से बड़ा कोई चीज़ नहीं होता है। समय का मार जो सह लेता है दोस्तों, उससे बड़ा शक्तिशाली कोई और नहीं हो सकता। और जो लोग मज़ा ले ले रहे हैं, चाहे मज़ा लेते हैं, सोचते हैं कि भीख मांग रही है, अरे यार भीख मान के चलिए कि भीख ही मांग रही हूँ, चुरा नहीं नहीं रही हूँ किसी से। आप लोग बताइए दोस्तों, आप लोग बताइए, मैं किसी से चुरा नहीं नहीं रही हूँ। मांग के खाने में कैसी शर्म, कैसी लाज। हाँ, मांग के मैं अपना घर बनवा रही हूँ, मांग के मैं अपना घर का काम प्रोसेस पूरा कर रही हूँ, वो भी ये भी नहीं कह रही हूँ, वो भी उधार मांग रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं किसी से मांग रही हूँ दूंगी ही नहीं। जिससे मैं भी मेरा बात हुआ है, वो जो विजय नाम के लड़के थे उनसे भी मेरा बात हुआ है, मंटू राय जी से भी, मतलब जिन्होंने मेरे को पैसा भेजा है उन सबसे मेरा बात हुआ। मैंने ये सबको यही बोला, भैया मैं आप, मैं आपका पैसा रिटर्न कर दूँगी। और दस हज़ार रुपया एक अमरजीत करके एक भैया है, उन्होंने सेंड किया, उन्होंने भी मेरे से बात किया। दोस्तों मा, मा, मान के चलिए पैसे देने के लिए तो बहुत लोग कमेंट किए हैं, मैंने उनका रिप्लाई भी दिया, बट अभी तक कोई रिप्लाई अभी तक नहीं आया है। मैंने उनका रिप्लाई दिया है। ये सोच लीजिए कि अगर आप पैसे के लिए कमेंट कर रहे हैं कि हाँ आप हेल्प करेंगे, तो उसका रिप्लाई कोई ना कोई ज़रूर देगा, क्योंकि मोबाइल सिर्फ मेरे हाथ में नहीं रहता है, मेरे एडिटर के पास रहता है, हस्बैंड के पास रहता है, बहुत सारे लोग हमारे घर हैं सबके पास रहता है मोबाइल। मान के चलिए मैं कमेंट नहीं चेक करती हूँ, मैं नहीं देखती हूँ, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो आपका आंसर दे सकते हैं। तो सोच समझ करके कमेंट करिएगा, चाहे सोच समझ करके कॉल करिएगा। और हाँ, फालतू में मज़ा लेने के लिए कमेंट मत करिएगा, क्योंकि हर समय एक जैसा नहीं रहता। मैंने पहले भी बोला था कि हर समय एक जैसा नहीं रहता। मान के चलिए कि आज मेरा समय ख़राब है, कल मेरा समय सही हो जाएगा। आज मेरा, मैं दोस्तों इसलिए परेशान हूँ, मैं सोच रही हूँ मेरा सर सिर्फ छत मेरा लग जाए, उसके बाद मैं प्लास्टर नहीं कराऊंगी दोस्तों, प्लास्टर बाद में कराऊंगी, क्योंकि मैं ये जो बारिश है ना, ये बारिश में हम लोग का बहुत स्थिति बहुत ख़राब हो जाएगी। अकेली पहले रहती थी मैं और मेरे हस्बैंड रहते थे, कहीं भी हम लोग रह जाते थे, कहीं भी हम लोग जी खा लेते थे। दोस्तों अब अकेली नहीं ना हूँ, अब तो मेरे तीन तीन बच्चे हैं, मेरी बेटियाँ हैं, उनको भी देखना पड़ता। मैं तो कहीं भी उड़ करके, कहीं पन्नी उड़ करके सो जाऊँगी, लेकिन मेरे बच्चों का क्या, उनको क्या करूँगी। आप लोग मानेंगे नहीं, जो मेरा टीना वाला घर है, मेरा टीना वाला जो घर है ना, उस घर में चूता है, दोनों घर चूता है, दोनों रूम चूता है। उस रूम में मैं बहुत परेशानी से सारा सामान, एकदम इतना सामान इस समय भरा हुआ है उस रूम में। अब इस समय बारिश का मौसम हो गया, सोच रही हूँ उस रूम का सामान को मैं कहाँ रखूँ, जैसे कपड़े लत्ते, ओढ़ना बिछौना। अभी जानते हैं दोस्तों मैं क्या करूँगी, मैं जो मेरी बड़ी वाली गाड़ी है ना, उसका डिक्की खोलूँगी या गाड़ी को खोल करके उसमें मैं सारा सामान उसमें रखूँगी, क्योंकि अगर अर्जेंट में बारिश आ गया तो मैं उसमें, उस गाड़ी में सामान रखूँगी, क्योंकि अगर उसमें सामान नहीं रखूँगी तो मेरा जो सारा सामान है ना, वो सारा सामान जो है भीग जाएगा, ख़राब हो जाएगा। घर में चावल है नीचे रखा हुआ, फर्श पे, फर्श पे तो एक सामान नहीं रहना चाहिए, क्योंकि दोस्तों चूता है टीना तो पूरा फर्श पे बह के जाता है, जैसे लगता है ओरियानी घर में चूता है। तो वो सारा सामान मुझे ऊपर उठा के तख्ते पर रखना पड़ेगा, फिर बाल्टी का अरेंजमेंट करना पड़ेगा, सारा चूता है उसको जहाँ जहाँ चूहेगा वहाँ वहाँ रखेंगे। दोस्तों यही सब बात है। और जितने लोग मेरे से मेरा हेल्प करना चाहते तो प्लीज़ मेरा हेल्प करिए। हर समय एक जैसा नहीं रहता है दोस्तों, प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट करती हूँ कि जो मेरा फैमिली है, मैं किसी दूसरे से नहीं कह रही हूँ, मैं अपने फैमिली से कह रही हूँ, जो मेरा फैमिली है, मेरा यूट्यूब फैमिली, मैं दूसरे को नहीं बता रही हूँ, मैं यूट्यूबर की बात नहीं कर रही हूँ। यूट्यूबर लोग तो मान के चलिए दोस्तों, आज मैं उनका वीडियो बना दे रही हूँ, आज प्रमोशन कर दे रही हूँ, चाहे मेरे घर कोई मिलने आ रहा है तो मैं उनका, देखिए दोस्तों मेरा इतना तबीयत ख़राब है ना, दिन में मेरा तबीयत इतना ख़राब था, फिर भी सब्सक्राइबर लोग आए थे, मैंने सबका वीडियो बनाया। सुबह से मेरा कोई एक वीडियो गया, मेरा मुँह का आ, बोला हुआ कोई वीडियो एक गया, कोई नहीं गया, क्योंकि दोस्तों मेरा सर का सारी नसें एकदम फट रही है, इतना दर्द कर रहा है, दवा दवा लग रहा है जैसे काम ही नहीं कर रहा है, करूँ तो क्या करूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इतना टेंशन, इतना टेंशन, ऐसा टेंशन ज़िंदगी में कभी झेले ही नहीं थे। और हाँ, मैं बोली थी कि इतनी सी उम्र में कितना और दुख झेलना बाकी है, तो कुछ लोग कमेंट किए थे कि इतनी उम्र कहाँ है, आपके बेटे आपके बराबर हैं। तो हाँ भैया, इतनी उम्र भी मेरी नहीं है, लेकिन जिस उम्र में मुझे अभी मतलब ऐश करना चाहिए ना, इस उम्र में कहिए तो मुझे ऐश करना चाहिए, लेकिन इस उम्र में मैं देखिए क्या कर रही हूँ, सोचिए और फिर बोलिए कि मैं क्या कर रही हूँ। इतनी मेरे इतनी उम्र में कौन होगा जो इतना बड़ा घर तैयार कर रहा है, अपने खुद के दम पे तैयार कर रहा है। हाँ, थोड़ा सा मुसीबत आती है, सबके ऊपर आती है, मेरे ऊपर भी आई है, तो भैया ये मज़ा लेने वाली बात नहीं है, आप क्यों ऐसा बोल रहे हो।
आप ऐसा बोल रहे हो यार, कभी आपके ऊपर भी पड़ सकता है ना, तो ऐसा नहीं बोलना चाहिए भाई, मेरे भाई हो तुम, ऐसा मत बोलो, किसी को भी मत बोलो, मुझे ही नहीं किसी को भी मत बोलो। अगर मुझे कुछ बोलना है तो मेरे को फ़ोन करो, डायरेक्टली मेरे को गाली दे लो, कोई दिक्कत नहीं, मन का भरास निकल जाएगा आपके, ठीक है। और हाँ, रह गई बात घर का, तो दोस्तों आप लोग अगर हेल्प कर देंगे तो मेरा छत लग जाएगा, और नहीं हेल्प करेंगे दोस्तों तो फिर मेरा काम यहीं पे मैं रुकवा दूंगी दोस्तों। तो मैं इंतज़ार कर रही हूँ। और हाँ, सारे चैनल से कम्युनिटी, कम्युनिटी जो होता है, कम्युनिटी लिंक में स्कैनर मैंने दे रखा है, उस पर आप लोग स्कैन करिएगा, पैसे भेजिएगा और एक शॉर्ट स्क्रीन रख लीजिएगा अपने पास प्रूफ के लिए, जब भी मेरे से कांटेक्ट हो पाए। हाँ, एक बार मेरे को अगर स्कैनर करिएगा, एक बार कॉल कर लीजिएगा। कॉल करने के लिए कॉलिंग नंबर मैं प्रोवाइड करवा दे रही हूँ। कॉलिंग नंबर सिर्फ पैसे वालों के लिए, फालतू कोई कॉल नहीं करेगा। वैसे भी मेरा दिमाग सही नहीं है, मूड सही नहीं है, एकदम परेशान हूँ, तो फालतू के लिए कोई कॉल नहीं करेगा। हाँ, प्रमोशन सरमोशन की बात है, मेरे घर पे आते हैं, आइए मेरे घर पे आराम से वीडियो बनाइए, जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फ़ोन पे कोई फालतूगिरी वाली बात मत करिएगा। आपको अगर एड्रेस लेना है तो भी मैं एड्रेस भी पहले कई वीडियो में बता चुकी हूँ। दोस्तों आप जिस तरीके से राज़ी हैं मैं उस तरीके से राज़ी हूँ। आप ये मत सोचिएगा कि मैं आपका पैसा ले लूँगी और आपका पैसा नहीं दूंगी, ये सब एकदम अपने दिल में से निकाल दीजिएगा, क्योंकि मेरा पैसा अगले मंथ से आना स्टार्ट हो जाएगा। मैं तुरंत थोड़ा थोड़ा करके आप सबका पैसा दे दूंगी, क्योंकि मैं वैसी औरत है ही नहीं, हूँ ही नहीं। जब तक मैं आप सबका कर्जा नहीं भर लूँगी ना, तब तक भी मुझे नींद नहीं आएगा उस छत में, ये भी जान लीजिए। मैं भला ही बहुत एक औरत हूँ ना दोस्तों, औरत किसी का एहसान लेना नहीं चाहती है, लेकिन क्या करूँ, बहुत मजबूर होती है जो औरत, वही ऐसा कदम उठाती है। तो ये कोई गलत नहीं है, कोई चोरी नहीं है, कोई पाप नहीं है। उधार किसी से लेना, उधार बहुत बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन लेते हैं। आप लोग हमारी फैमिली, आप ले से, आपसे थोड़ा सा उधार अगर ले ले रही हूँ तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप मेरे फैमिली हो, मुझे समझते हो, मुझे प्यार करते हो, मुझसे प्यार करते हो, मेरे, मेरे भले के लिए सोचते हो, तो हाँ सक्षम हो तो आप मुझे दे सकते हो, नहीं तो कोई बात नहीं। Bye bye.